नमस्कार साथियों, मैं राजूराम बेरड़ा अपने यूट्यूब चैनल पर एक नए जोश, एक नई उमंग और एक नई आशा की किरण के साथ दिल की गहराइयों से जो मकर संक्रांति है, मकर संक्रांति की शुभकामनाओं के साथ अपने इस यूट्यूब चैनल राज एजुकेशन हेल्प में सभी का हार्दिक स्वागत और हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, मुझे पूरी आशा है कि आपने भी पतंगबाजी का जो मज़ा है वो लिया होगा, दाल के बड़े खाए होंगे, तिल के लड्डू का स्वाद ज़रूर लिया होगा। इसीलिए दोस्तों, इन सबसे प्राप्त एक नई ऊर्जा, एक नए जोश के साथ चलो अपने जो लक्ष्य ड्राइवर है उसकी ओर एक और कदम है बढ़ाते हैं। दोस्तों, जैसा कि आपको इस थंबनेल में दिखाई दे रहा है कि आज मैं आपके सामने मॉडल पेपर टू लेकर आया हूं। दोस्तों दोस्तों आपको आनंद आ जाएगा इसको सुनकर कि बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है वो इस पेपर में होंगे। इसमें हम एक से सौ तक प्रश्न है उनको हल करेंगे दोस्तों। तो दोस्तों, अगर इस मॉडल पेपर से संबंधित किसी भी प्रकार की कोई समस्या हो प्रश्न को लेकर, तो उसके संबंध में आप अपना कमेंट है वो लिख सकते हैं, उसका जवाब है यथा समय जल्द ही आपको मिल जाएगा या उसका स्पष्टीकरण आपको मिल जाएगा, तो उसकी आप चिंता न करें। दोस्तों, हमारा टेलीग्राम चैनल है राज एजुकेशन हेल्प, वहाँ पे आप जुड़ सकते हैं। वहाँ पर आप आपको लगभग सारी पीडीएफ है ड्राइवर भर्ती से संबंधित, उस पीडीएफ को आपको वहाँ पर अवेलेबल करवा दिया जाएगा दोस्तों। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज का ये वीडियो। दोस्तों, अगर ये वीडियो पसंद आए तो ही आपको लाइक करना है, अगर पसंद नहीं आए तो मैं आपको नहीं कहूँगा कि आपको ज़बरदस्ती लाइक करना है। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। दोस्तों, हमारा आज का सबसे पहला प्रश्न है, परिवहन एक परिवहन वाहन चलाने के लिए अध्येता लाइसेंस दिया जाता है जब तक कि आवेदक के पास न्यूनतम खालिस्तान हेतु एल एम वी मतलब लाइट मोटर व्हीकल चलाने के लिए चालक लाइसेंस होना चाहिए। मतलब कम से कम आपके पास में लाइट लाइसेंस है कितने वर्ष पुराना होना चाहिए कि आप है वो परिवहन लाइसेंस के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर जो हमारा एक है वो करेक्ट हो जाएगा। मैं आपको आज दोस्तों सीधा प्रश्न ही बताऊं, उत्तर ही बताऊंगा ताकि समय वो इसमें कम से कम लिया जा सके। अगला प्रश्न होगा हमारा दोस्तों प्रश्न नंबर दो है, त्रिभुज में यातायात चिन्ह का आधारभूत प्रकार देता है। त्रिभुज, सबसे पहले त्रिभुज क्या करते हैं? चेतावनी देते हैं। ऑप्शन नंबर चार करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। प्रश्न संख्या तीन है हमारा, यदि यातायात सिग्नल में लाल रोशनी चमकने का मतलब है, यातायात सिग्नल में लाल रोशनी दोस्तों दो प्रकार से चमक सकती है। एक तो लाल रोशनी लगातार चमक रही होती है, एक लाल रोशनी ऑन ऑफ ऑन ऑफ मतलब बंद चालू बंद चालू हो सकती है दोस्तों। दोस्तों जो आपके सामने आप कमेंट कर रहे हैं कि सिग्नल बत्तियों को लेकर आपके सामने बहुत बड़ी समस्या है, तो दोस्तों मैं बता दूं, सबसे पहले ग्रीन बत्ती की अवस्था होती है, इसके बाद में जस्ट है वो पीली बत्ती मतलब येलो बत्ती ऑन होती है। इसकी भी दो स्थितियां होती है दोस्तों, एक लगातार और एक कंटिन्यू, अगर ये कंटिन्यू है तो ये रेड सिग्नल का संकेत होता है। रेड सिग्नल भी दो टाइप से होता है, एक होता है कंटिन्यू और एक होता है ऑन ऑफ, ऑन ऑफ की अवस्था में। तो दोस्तों इस प्रकार जी वाई आर मतलब ग्रीन येलो रेड, ये इन सिग्नल बत्तियों का क्रम होगा दोस्तों। तो इसके संबंध में हमारा एक वीडियो आपके सामने जल्द ही पेश होने वाला है, तो आप चिंता न करें। इस प्रश्न पर आते हैं दोस्तों वापस कि यदि यातायात सिग्नल में लाल रोशनी चमकने का मतलब क्या है, तो ऑप्शन नंबर दोस्तों जो प्रश्न संख्या तीन है इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक कि सड़क पर स्टॉप लाइन के पीछे प्रतीक्षा करना। दोस्तों जैसे ही लाल आपके सामने रंग आ जाए कहीं भी, तो सबसे पहली बात है ये लाल रंग है वो खतरे का प्रतीक होता है, तो आपको रुकना तो पड़ेगा ही, चाहे वो ऑन ऑफ बंद चालू हो रही हो या वो लगातार ऑन हो। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, जो प्रश्न कंफ्यूजन कंफ्यूज करने वाले हैं उन पर हम डिस्कशन भी करेंगे दोस्तों, वो बात नहीं है, चाहे हम कितना कितना भी समय क्यों न लगे। प्रश्न संख्या चार है, चित्र का सूचनात्मक चिन्ह दर्शाता है। दोस्तों जो ये चौकोर आकृति में बना हुआ है मतलब क्या सूचनात्मक चिन्ह है, और इसमें प्लस बनाया हुआ है, केवल प्लस है दोस्तों। अगर प्लस के साथ में चारपाई होती तो अस्पताल हो जाती, लेकिन केवल प्लस है तो क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी प्रथमोपचार पोस्ट, मतलब प्राथमिक उपचार केंद्र का ये दूसरा दूसरा नाम है दोस्तों। ये हिंदी भाषा मैंने पहले भी बताया था, सबसे सरल भाषा है, सबसे कठिन भाषा है। जितना ज़्यादा समझोगे इस भाषा के बारे में उतना ही अच्छा रहेगा। तो आप ध्यान से देखना प्रत्येक शब्द को, अंग्रेजी का शब्द है वो भी देखना न भूलें दोस्तों। तो प्रश्न नंबर चार का उत्तर हो गया सी, प्रथम उपचार पोस्ट। अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर आज का हमारा पांचवा प्रश्न है कि चित्र सूचनात्मक चिन्ह दर्शाता है। जैसा कि प्लस का चिन्ह है, चार पाई है, मतलब यहाँ उपचार भी होता है और आपको भर्ती भी किया जा सकता है अगर आपकी कंडीशन सही नहीं है, मतलब अस्पताल को दर्शाता है। अगर दोस्तों केवल प्लस का चिन्ह क्या है, प्राथमिक उपचार के अंदर केवल चारपाई है तो मतलब क्या है, विश्राम स्थल, आराम गृह हो सकता था। तो दोस्तों इस प्रकार ये तीनों में जो चिन्ह अलग अलग हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, बहुत ही अच्छा प्रश्न है कि किसी मोटर कैब को पर्यटक परमिट दिया जाता है बशर्ते कि वाहन से अधिक पुराना न हो। नाम आ गया मोटर कैब। इसके संबंध में परमिट से संबंधित भी दोस्तों एक वीडियो छोटा सा चार से पाँच मिनट का वीडियो मैं डालने वाला हूं, तो यहाँ डिस्कशन करने से लम, वीडियो लंबा हो जाएगा। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, नौ वर्ष। नौ वर्ष से पुराना है वो व्हीकल नहीं होना चाहिए। प्रश्न संख्या हमारा सात है कि चित्र सूचनात्मक चिन्ह दर्शाता है। यहाँ चार पाई है दोस्तों, तो दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा सात नंबर प्रश्न का ऑप्शन नंबर डी, आराम गृह है। अगला प्रश्न देखते हैं। उल्ट आपके सामने दोस्तों जैसा कि दिख रहा है ये उल्टा त्रिभुज, दोस्तों एक मात्र ऐसा सिग्नल जिसमें उल्टा त्रिभुज बना हुआ होता है, क्योंकि दोस्तों त्रिभुज है वो चेतावनी चिन्ह होते हैं, लेकिन ये क्या है, एक तरह का आदेशात्मक चिन्ह है दोस्तों, और ये चौराहे के नज़दीक बनाया जाता है और ये उल्टे त्रिभुज में बना हुआ होता है। तो ये किसका चिन्ह है दोस्तों, रास्ता देने का, अंग्रेजी में कहते हैं गिव वे, मतलब रास्ता दीजिए। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों।
साथियों, हमारा प्रश्न संख्या नौ है कि जब किसी, जब एक वाहन को दूसरे वाहन से खींचा जाता है टोचिंग करके, तो आगे के वाहन के पिछले दर्पण, मतलब पिछला जो कांच है पीछे की जो फाटक के पास में, और पिछले के वाहन के अगले दर्पण मतलब आगे का जो शीशा है जिसे विंड स्क्रीन बोलते हैं दोस्तों, के बीच में स्पष्ट दूरी कम से कम कितनी होनी चाहिए दोस्तों कि, कि, किसी भी समय से अधिक न हो, मतलब कितनी दूरी है वो अधिकतम हो जानी चाहिए। तो दोस्तों अधिकतम की बात की है तो यहाँ अधिकतम ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, पाँच मीटर। पाँच मीटर में लगभग साढ़े पंद्रह सोलह जो फिट है वो दूरी हो जाती है, इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए किसी भी हालत में दोस्तों। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो इसको लाइक शेयर और कमेंट करना नहीं भूलें। और दोस्तों अगर आपने इस हमारे यूट्यूब चैनल की अभी तक सदस्यता नहीं ली है तो इसकी सदस्यता ले लेवें। सदस्यता का मतलब सब्सक्राइब कर लेवें। आगे देखते हैं प्रश्न संख्या दस दोस्तों हमारा कि चित्र अनिवार्य चिन्ह दर्शाता है। दोस्तों सबको पता है गोल आकृति मतलब आदेशात्मक तीर का निशान बाईं साइड में, मतलब आपको गाड़ी है वो बाईं साइड में रहते हुए चलना है, आवश्यक रूप से बाएं चलें। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, प्रश्न संख्या ग्यारह। प्रश्न संख्या ग्यारह है, आदेशात्मक चिन्ह दर्शाता है। इसमें एक बाइक है, एक क्या है, फोर व्हीलर गाड़ी, मतलब सभी जो मोटर वाहन है उनको निषिद्ध किया गया है, क्योंकि जो गोल आकृति इसमें इसको काट दिया गया है। काटना मतलब इस निषिद्ध हो गया, अंग्रेजी में प्रोहिबिटेड मतलब प्रोहिबिशन, निषेध कहते हैं। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा, सभी मोटर वाहन है निषिद्ध कर दिए गए हैं। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, प्रश्न संख्या बारह है का आदेशात्मक चिन्ह दर्शाता है। दोस्तों आप सबको पता है गोल आकृति मतलब आदेशात्मक चिन्ह, एक आदमी काम कर रहा है, हाथ में ठेला है दोस्तों, क्या है, हाथ ठेला, इसको काट दिया गया मतलब हाथ ठेला है वो क्या है, हाथ ठेला निषिद्ध है दोस्तों। आगे बात करें प्रश्न संख्या तेरह है हमारा कि सी एम वी मतलब सेंट्रल मोटर व्हीकल नियम 1989 के नियम 18 के साथ पढ़े जाने वाले मोटर व्हीकल अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी की धारा 15 के चालक लाइसेंस के नवीनीकरण हेतु में आवेदन किया जाएगा। दोस्तों एकदम सिंपल प्रश्न है, हमारा जो लाइसेंस वाला टॉप जो परिवहन कार्यालय में जो फॉर्म काम में आते हैं उसके संबंध में हमने वीडियो अपलोड कर दिया, उसमें जानकारी दे दी गई है। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, इसका फॉर्म नंबर नौ का में आएगा, किसके लिए, लाइसेंस के नवीनीकरण के लिए। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, प्रश्न संख्या हमारा चौदह है कि का चेतावनी चिन्ह दर्शाता है। दोस्तों ये त्रिभुज में मतलब चेतावनी चिन्ह, इसमें नौका बनाई हुई है, मतलब नौका यानी होता है दोस्तों नाव, जो समुद्र में या नदी झीलों में होती है। दोस्तों प्रश्न संख्या पंद्रह, वृत्तों में आधारभूत प्रकार के यातायात संकेत होते हैं। वृत्त, वृत्त यानी गोल, जो गोल होते हैं क्या होते हैं दोस्तों, कौन से होते हैं, चेतावनी नहीं होते, सूचना नहीं होते, मार्गदर्शन नहीं होते, आदेशात्मक चिन्ह होते हैं दोस्तों। चेतावनी त्रिभुज में होती है, सूचना आयत में या वर्ग में होती है। दोस्तों ऑप्शन नंबर एक आदेश करेक्ट हो जाएगा कि वृत्त है उसमें आदेशात्मक चिन्ह होते हैं। प्रश्न संख्या दोस्तों सोलह है हमारा सोलह में एक का सूचनात्मक चिन्ह दर्शाता है, पी बनाया हुआ है और चौकोर आकृति में मतलब सूचनात्मक चिन्ह पी, नीचे ऑटो रिक्शा, मतलब ये सूचित सूचना देता है कि ऑटो रिक्शा के लिए पार्किंग है। दोस्तों ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट हो जाएगा, ऑटो रिक्शा पार्किंग। प्रश्न संख्या सत्रह है दोस्तों हमारा कि अनिवार्य चिन्ह दर्शाता है। दोस्तों आप सबको पता है गोल आकृति मतलब आदेशात्मक चिन्ह, और इसमें तीर का निशान इधर मुड़ रहा है दाईं साइड में, तो दाएं मुड़ना आवश्यक है। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या हमारा आज का अठारह है दोस्तों। अठारह प्रश्न नंबर में क्या है, अनिवार्य चिन्ह दर्शाता है। तो ऑप्शन नंबर जो हमारा दोस्तों आ, गोल चिन्ह है, इसमें बीच में से इसको काट दिया गया, मतलब पार्किंग निषिद्ध होता है दोस्तों। इसमें अगर एक और हो जाए तो इसमें पार्किंग प्लस खड़े रहना निषिद्ध हो जाएगा दोस्तों। अगर केवल दोस्तों इस प्रकार होगा तो ये खड़े रहने का, खड़ा रहना निषिद्ध का संकेत होता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, प्रश्न संख्या उन्नीस, ये क्या कहता है, का चेतावनी चिन्ह दर्शाता है, त्रिभुज में मतलब चेतावनी चिन्ह और टी बनाया गया है, मतलब टी प्रतिच्छेद, एकदम सिंपल है दोस्तों। अगला प्रश्न देखते हैं, चित्र चेतावनी चिन्ह दर्शाता है, ये वाई बनाया गया मतलब वाई प्रतिच्छेद, एकदम सिंपल है दोस्तों। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या इक्कीस, किसका चेतावनी चिन्ह दर्शाता है। दोस्तों सबको पता है त्रिभुज में बना हुआ है, मतलब चेतावनी चिन्ह है, फुटपाथ बना हुआ है, इस पे आदमी है वो जा रहा है पैदल दोस्तों, तो इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों, क्या है, पैदल पार पथ, मतलब मनुष्य के को सड़क पार करने के लिए जो जेब्रा क्रॉसिंग होती है उसको बनाया गया है, मतलब पैदल पार पथ है सड़क पे। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या बाईस है हमारा, बाईस में है चौकोर आकृति में मतलब सूचनात्मक चिन्ह है दोस्तों, इसमें एक चाय का प्याला है, मतलब हल्का जलपान, एकदम सिंपल है दोस्तों ये प्रश्न। प्रश्न संख्या तेईस देखते हैं, प्रश्न संख्या तेईस है का चेतावनी चिन्ह दर्शाता है। दोस्तों आपके सामने ये पटरी सी बनी हुई है, ये रेलवे फाटक सी क्रॉसिंग बनी हुई है दोस्तों। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट हो जाएगा, एक द्वार वाली क्रॉसिंग। दोस्तों यहाँ एक द्वार का मतलब है एक गार्ड, मतलब एक सिक्योरिटी गार्ड है वो लगाया हुआ है, एक गार्ड वाली है क्या है ये रेलवे क्रॉसिंग है। तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों इसके संबंध में एक आपको एक बात और बताना चाहता हूँ, जो ये नंबर एक ऑप्शन है कि एक द्वार वाली जो क्रॉसिंग होती है, मतलब वे क्रॉसिंग जिन पर गेट लगे होते हैं और उन गेट को बंद और चालू करने के लिए वहाँ एक गार्ड की व्यवस्था होती है। तो यहाँ वहाँ एक मतलब गार्ड की बात भी हो सकती है और एक गेट की बात भी हो सकती है। तो दोस्तों एक द्वार का मतलब है वहाँ गेट लगी हुई है या जो वहाँ बेरिंग लगे हुए हैं जिनको ऑन ऑफ करने के लिए एक गार्ड भी रखा हुआ है, जब ट्रेन आएगी तो उसको बंद कर देगा और जाएगी तो खोल देगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, प्रश्न संख्या चौबीस है हमारा। प्रश्न संख्या चौबीस है आदेशात्मक चिन्ह दर्शाता है। दोस्तों गोल चिन्ह मतलब आदेशात्मक और बाएं मुड़ने का संकेत, इसको काट दिया गया, मतलब बाएं मुड़ना क्या है, निषिद्ध है, बाएं जो लेफ्ट टर्न है वो निषिद्ध किया गया है दोस्तों। प्रश्न संख्या जो ऑप्शन नंबर चार है वो करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों।
प्रश्न संख्या हमारा पच्चीस है, का चेतावनी चिन्ह दर्शाता है दोस्तों? त्रिभुज में मतलब चेतावनी चिन्ह, नीचे से संकड़ा आगे से चौड़ा, तो दोस्तों क्या है? आगे सड़क चौड़ी है। एकदम सिंपल प्रश्न है दोस्तों। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या छब्बीस। प्रश्न संख्या छब्बीस क्या कहता है? चेतावनी चिन्ह दर्शाता है, क्या दर्शाता है? त्रिभुज में मतलब चेतावनी, और इसको मोड़ दिया गया मतलब हेयर पिन मोड़, किस साइड में? दाईं साइड में, तो दाएं हाथ की ओर हेयर पिन मोड़, ऑप्शन नंबर डी इसका उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। दोस्तों मैं फटाफट इसलिए करा रहा हूं कि ताकि आपको जो समय है वो आपका समय जाया न हो, कम समय में ज़्यादा प्रश्नों को हम हल कर लें, इसीलिए इनको मैं जल्दी जल्दी करवा रहा हूँ। ऑप्शन आपको वैसे ही दिखाई दे रहे हैं। और दोस्तों आप ही में से आप दोस्तों द्वारा इसका सुझाव दिया गया है कि ऑप्शन को अब न पढ़ा जाए क्योंकि हमारे पास समय बहुत कम है, इसलिए मैं आपके अनुसार ही काम कर रहा हूं दोस्तों। तो प्रश्न संख्या जो सत्ताईस है का चेतावनी चिन्ह दर्शाता है त्रिभुज में मतलब चेतावनी, और ढलान में गाड़ी उतर रही है मतलब क्या है? सीधी उतराई, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या हमारा अट्ठाईस है। अट्ठाईस नंबर प्रश्न क्या कहता है? परिवहन लाइसेंस को छोड़कर अन्य के मामले में जारी लाइसेंस उसके जारी होने की तारीख से कितनी अवधि के लिए प्रभावी होंगे? दोस्तों आप सबको पता है परिवहन लाइसेंस होता है उसकी वैलिडिटी कम होती है, और जो लाइट लाइसेंस होता है उसकी जो वैलिडिटी है वो ज़्यादा रहती है। तो यहाँ लाइट लाइसेंस या इससे कम छोटे लाइसेंस की बात हो रही है। तो दोस्तों इसका प्रश्न का उत्तर 20 वर्ष हो जाएगा। दोस्तों इसके अलावा मैं बताऊं परिवहन लाइसेंस की जो वैलिडिटी होती है वो पाँच वर्ष होती है, और जो लाइट लाइसेंस उस, उसकी दोस्तों 20 साल होती है। इसको 20 साल बाद में आपको रिन्यू करवाना पड़ता है। और जो परिवहन लाइसेंस होता है उसकी वैलिडिटी पाँच साल की होती है, पाँच साल बाद में दोस्तों इस आज तक है वो लगभग बारह महीने 2019 में जो एक सितंबर 2019 को जो एक्ट प्रारंभ हुआ उसके तहत जो लाइसेंस की रिन्यू की अवधि है वो परिवहन लाइसेंस की अवधि है वो पाँच साल बढ़ाकर कर दी गई है। तो इससे पहले तीन साल थी। तो दोस्तों आप कंफ्यूजन मत होना, एग्जाम में अगर पाँच का ऑप्शन ही न हो और तीन का हो तो आप तीन भी कर सकते हो। वैसे एक एक सितंबर 2019 को दो जो मोटर व्हीकल एक्ट 2019 संशोधन है वो पारित हो चुका है और उसको लागू किया जा चुका है। प्रश्न संख्या उनतीस है हमारा दोस्तों कि जिस उपधारा के तहत सभी ड्राइविंग लाइसेंस अपनी अवधि की समाप्ति से कितने दिनों के लिए प्रभावी रहेंगे। दोस्तों यहाँ बात हो रही है ड्राइविंग लाइसेंस की कि उसकी अवधि समाप्त हो जाती है, इसको हम रिन्यू नहीं करवा पाते हैं, और अवधि समाप्त हो जाने के बाद में हम क्या करें। जैसे हम गुजरात में हमारा लाइसेंस है उसकी अवधि समाप्त हो गई है तो हमें घर आना है या नहीं आना? दोस्तों ज़रूर आना है, क्योंकि जो परिवहन विभाग है वो किसी को दिक्कत नहीं देना चाहता, वो हमारी सुविधा के लिए ही नियम बनाता है। तो इसमें हमें जो तीस दिन की है वो और छूट मिलती है कि हम तीस दिन तक वाहन को चला सकते हैं। इन तीस दिनों में हमें ज़रूरी इस लाइसेंस को रिन्यू करवा लेना चाहिए। तो इसका उत्तर तीस दिन हो जाएगा दोस्तों।
इसके अलावा दोस्तों अगर आप तीस दिन में नहीं करवाते हैं तो आपको बारह महीने तक है शुल्क में छूट दी जाएगी। अगर बारह महीने तक आप रिन्यू नहीं करवाते हैं तो उसके बाद में आपको पेनल्टी के रूप में जो शुल्क है जो नए का लगता है उसी प्रकार लगेगा, तथा जो नया बनाने के लिए जो प्रोसेस होती है वही प्रक्रिया आपको दोबारा उसी प्रक्रिया से गुजरना पड़ेगा। तो आप ये ध्यान रखें कि आपका लाइसेंस की अवधि समाप्ति न हो या समाप्त हो गई हो तो एक महीना न गुजरे, अगर एक महीना बीत गया है तो आपके बारह महीने न बीते, तो इसका आप ध्यान रखें। प्रश्न संख्या दोस्तों तीस है हमारा कि चेतावनी चिन्ह दर्शाता है त्रिभुज मतलब चेतावनी थोड़ा सा घुमाया हुआ है। दोस्तों ये क्या होता है, हिंदी में वक्र कहते हैं और अंग्रेजी में कर्व कहते हैं दोस्तों। तो ध्यान रखना ये शब्द भी कर्व भी आ सकता है कि दाएं हाथ की ओर कर्व, कर्व मोड़ या कर्व घुमाओ। तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर एक है वो करेक्ट हो जाएगा, दाएं हाथ की ओर वक्र। दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या इकतीस, ये क्या कहता है, चेतावनी चिन्ह दर्शाता है। दोस्तों त्रिभुज में मतलब चेतावनी चिन्ह है और दोस्तों इसमें जो सड़क बनाई हुई है सड़क को बीच में से काटा गया है। ये दोस्तों जो सड़क के मध्य जो पट्टी बनी होती है उसमें यहाँ दरार है ताकि जो यहाँ से मार्ग है ये आपस में क्या है सड़क पर आपस में इधर उधर आवश्यकता अनुसार मुड़ सके या यू टर्न लेने के लिए इनको आवश्यक जो स्थान है वो मिल सके। तो मध्य में अंतराल या मध्य पट्टी में अंतराल ये ऑप्शन में विकल्प है आ सकता है दोस्तों। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या बत्तीस है दोस्तों हमारा, चेतावनी चिन्ह दर्शाता है त्रिभुज में मतलब चेतावनी और ये गाड़ी ऊपर चढ़ रही है दोस्तों मतलब सीधी चढ़ाई, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाए। एकदम सिंपल प्रश्न है दोस्तों। अगर ये वीडियो पसंद आ रहा है तो इसको लाइक शेयर और कमेंट करना बिल्कुल न भूलें। तो दोस्तों प्रश्न संख्या तैंतीस है हमारा, तैंतीस क्या कहता है, चेतावनी चिन्ह दर्शाता है। दोस्तों त्रिभुज में मतलब चेतावनी, आदमी दौड़ रहा है मतलब क्या है दोस्तों आगे विद्यालय है। एकदम सिंपल प्रश्न है। अगला प्रश्न देखते हैं, चौंतीस नंबर प्रश्न हमारा क्या कहता है, देखें वन मिनट। चौंतीस नंबर प्रश्न है कि चेतावनी चिन्ह दर्शाता है त्रिभुज मतलब चेतावनी, आदमी मतलब झुका हुआ, हाथ में पावड़ी और काम कर रहा है मतलब जो कार्य है वो चल रहा है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। आगे प्रश्न करें, प्रश्न संख्या पैंतीस की बात, बहुत ही अच्छा प्रश्न है, आपको कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है दोस्तों। इसको, इस प्रश्न को समझने के लिए आपको अंग्रेजी का क्वेश्चन भी देखना पड़ेगा दोस्तों। चेतावनी चिन्ह दर्शाता है त्रिभुज मतलब चेतावनी, और ये आपको सबको पता है राउंड में बने हुए हैं, मतलब ये क्या है घुमाव, या ये कहाँ होता है दोस्तों चौराहे पर। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों इसको अंग्रेजी में क्या कहते हैं, राउंड अबाउट। क्या कहते हैं दोस्तों, राउंड अबाउट। तो दोस्तों आपको ये सिग्नल आप पढ़ पढ़े हैं तो इसका अंग्रेजी में वर्ड क्या है, जो ये इसको गोल राउंड भी कह सकते हैं, गोल चक्र भी कह सकते हैं, या अंग्रेजी में राउंड अबाउट भी कह सकते हैं, या हिंदी में इसको चौराहा भी कहा जा सकता है। तो दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं, इसमें देखो अंग्रेजी में दिखाया हुआ है दोस्तों, मैंने आपको यहाँ समझाने के लिए ही इस पिक्चर को लेकर आया हूँ दोस्तों। जो चिन्ह है इसके बारे में ऑप्शन नंबर सी है राउंड अबाउट। तो दोस्तों इसी का अर्थ होता है चौराया या गोल चक्कर या चौराया कह सकते हैं इसको। प्रश्न संख्या जो छत्तीस है हमारा, चेतावनी चिन्ह दर्शाता है दोस्तों। त्रिभुज मतलब चेतावनी, पहाड़ी बनी हुई है, पत्थर गिर रहे हैं, मतलब है क्या हुआ दोस्तों, चट्टान गिरना। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न संख्या सैंतीस है दोस्तों, चेतावनी चिन्ह दर्शाता है दोस्तों, त्रिभुज मतलब चेतावनी, और बाईं बाईं साइड में दोस्तों ये मुड़ी हुई है, मतलब ये देखो दोस्तों बहुत ही अच्छा प्रश्न आपके सामने कर्व शब्द भी आ गया है। तो दोस्तों कर्व या वक्र, आप इन दोनों शब्दों को लेकर कंफ्यूज मत होना बिल्कुल भी, ये दोनों एक ही अर्थ है। जहाँ घुमाव होता है, मोड़ होती है, तो उस मोड़ को कर्व या वक्र कहते हैं। कर्व या वक्र का मतलब होता है मुड़ा हुआ होना, तो ये सड़क मुड़ी हुई होती है। तो दोस्तों इस प्रश्न का उत्तर ये बाएं साइड में मुड़ी हुई है, तो बाएं हाथ में कर्व है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, प्रश्न संख्या अड़तीस, एकदम सिंपल, चेतावनी चिन्ह दर्शाता है, त्रिभुज में चेतावनी मतलब पशु बनाया हुआ है, मतलब पशु। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न संख्या उनचालीस है दोस्तों, एकदम सिंपल प्रश्न है ये भी, थोड़ा सा जूम करता हूं मैं, आसानी से दिख जाए आपको। प्रश्न संख्या उनचालीस, कितने प्रकार के आधारभूत आधारभूत यातायात चिन्ह होते हैं? दोस्तों आप सबको पता है आधारभूत का मतलब होता है मुख्य रूप से जो यातायात चिन्ह होते हैं कितने प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के। नंबर एक जो आदेशात्मक चिन्ह होते हैं, नंबर दो जो चेतावनी चिन्ह होते हैं, नंबर तीन सूचनात्मक चिन्ह होते हैं। दोस्तों आदेशात्मक चिन्ह किसमें होते हैं? वृत्त में। और दोस्तों जो ये आदेशात्मक हो गए, जो ये चेतावनी चिन्ह होते हैं त्रिभुज में होते हैं, और जो दोस्तों जो ये सूचनात्मक होते हैं ये वर्ग या वर्ग या वृत्त में होते हैं, वृत्त नहीं आयत में होते हैं दोस्तों। इनके अलावा भी दोस्तों दो मुख्य रूप से कई प्रकार के जो चिन्ह होते हैं, जैसे अष्टभुज में स्टॉप का बटन हो गया या गिव वे का चिन्ह हो गया दोस्तों, बहुत ही एकदम अच्छे वो जो आपको याद करने हैं, अष्टभुज वाला, स्टॉप वाला या गिव वे का है, या गिव वे को यील्ड भी कह सकते हैं, जो उल्टा त्रिभुज में बना हुआ होता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, प्रश्न संख्या चालीस, बहुत ही अच्छा प्रश्न है आप सबके लिए कि सड़कों पर ट्रैक्टरों को एक सार्वजनिक सड़क पर चलाने के लिए ऐसी सड़क पर गति से अधिक होनी चाहिए, मतलब मिनिमम स्पीड की बात हो रही है दोस्तों। ऑप्शन नंबर एक बीस, चार, दस और उक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों आप अगर सार्वजनिक सड़क पर ट्रैक्टर लेकर जा रहे हैं तो आपके ट्रैक्टर की जो स्पीड है वो कम से कम कितनी होनी चाहिए, दस किलोमीटर होनी चाहिए दोस्तों। इसके अलावा नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या इकचालीस, प्रश्न संख्या इकचालीस है हमारा कि मोटरसाइकिल हेतु अधिकतम अनुमत गति। दोस्तों इसके संबंध में भी एक छोटा सा वीडियो मैं अपलोड करने वाला हूं कि कौन से वाहन की कितनी है वो अधिकतम स्पीड होनी चाहिए, या एनएच पर, एसएच पर, जिला सड़कों पर, ग्रामीण सड़कों पर वाहनों की जो स्पीड गति है वो किस प्रकार से होती है, इस पर भी वीडियो जरूर बनाया जाएगा। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा अस्सी किलोमीटर। जो मोटरसाइकिल है उसकी अधिकतम गति कितनी होती है, अस्सी किलोमीटर दोस्तों। अगला प्रश्न देखते हैं प्रश्न संख्या बयालीस, हमारा प्रश्न संख्या बयालीस है कि आदेशात्मक चिन्ह दर्शाता है गोल आकृति मतलब आदेशात्मक, दाईं साइड में मुड़ा हुआ एरो मतलब इसको काट दिया गया, मतलब मुड़ना मना है, मतलब राइट टर्न निषिद्ध, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न संख्या तैंतालीस है हमारा, आदेशात्मक चिन्ह दर्शाता है दोस्तों गोल चिन्ह मतलब आदेशात्मक, आदमी इसको काट दिया गया मतलब पैदल चलना मना है, जो पादाचारी निषिद्ध हो जाएगा दोस्तों। एकदम सिंपल है, देखो इसको भी आपको है वो अंग्रेजी वाला वर्ड भी आपको याद कर लेना है, या पैदल चलने वाला, पैदल चलना निषिद्ध है, पैदल चलना मना है, तो इस प्रकार ही इसका विकल्प भी अलग भी हो सकता है दोस्तों हिंदी में। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या हमारा चवालीस है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है दोस्तों ये भी। दोस्तों प्रश्न संख्या चवालीस है, चेतावनी चिन्ह दर्शाता है त्रिभुज में मतलब चेतावनी, यहाँ ऊपर सड़क मोटी है और नीचे क्या है थोड़ी सी छोटी है, तो दोस्तों क्या होगा कि आगे मुख्य सड़क है, आप यहाँ से, से आगे जा रहे हैं तो मतलब आप मुख्य सड़क पर, चौड़ी सड़क पर चढ़ रहे हैं, तो आगे मुख्य सड़क है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, प्रश्न संख्या हमारा पैंतालीस है हमारे सामने। प्रश्न संख्या पैंतालीस है कि अनिवार्य सड़क चिन्ह किस आकार में होते हैं। अनिवार्य, अनिवार्य होते हैं मतलब आदेश जो हमें मानने के लिए बाध्य करते हैं या हमें मानना अनिवार्य होता है, हमारे लिए मानना चाहिए या उनका पालन करना कंपलसरी होता है, तो वो कौन किस में होते हैं। आदेशात्मक चिन्ह की बात हो रही है दोस्तों, आदेशात्मक किस में होते हैं, वृत्त में। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। प्रश्न संख्या जो छियालीस है हमारा, चेतावनी चिन्ह दर्शाता है दोस्तों आपके सामने त्रिभुज है, त्रिभुज में साइकिल बनाई हुई है, आगे जा रही है, मतलब साइकिल क्रॉसिंग, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों आगे बात करें प्रश्न संख्या सैंतालीस की, चेतावनी चिन्ह दर्शाता है तो दोस्तों त्रिभुज है और इसमें थोड़ी सी ऐसे मतलब क्या है गहराई दर्शाई गई है, मतलब खतरनाक डिप, डिप यानी क्या होता है दोस्तों, डिप यानी गहराई होता है, तो ध्यान रखना। उभार, उभार कौन सा होगा दोस्तों, ये उभार का मतलब इस प्रकार होगा, तो ये उभार नहीं है, ये डिप है। तो दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं, प्रश्न संख्या 48 हमारा बहुत ही अच्छा प्रश्न दोस्तों समझने के लिए, ये प्रश्न कंफ्यूजन करने वाले होते हैं। प्रश्न संख्या अड़तालीस है, चेतावनी चिन्ह दर्शाता है दोस्तों यहाँ ट्रेन बनाई हुई है और यहाँ एक रेखा बनाई हुई है दोस्तों, आप सबको पता है एक रेखा का मतलब होता है पचास से सौ मीटर और दो रेखा का मतलब सौ से दो सौ मीटर, तो इसमें पचास से सौ मीटर से ही पहले जो ऑप्शन नंबर दो है करेक्ट हो जाता है। और आरक्षित रेलवे, आरक्षित का मतलब है यहाँ फाटक नहीं बनी हुई तथा सिक्योरिटी गार्ड की व्यवस्था नहीं की गई, क्योंकि इसमें सीधी ट्रेन दिख रही है। अगर इसके फाटक होती तो ये ट्रेन नहीं दिखती, फाटक इसके सामने आ जाती। तो जैसे कि पिछले प्रश्न में आया था फाटक थी, इसमें फाटक नहीं बनी हुई। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, प्रश्न संख्या 49, अनिवार्य चिन्ह दर्शाता है गोल आकृति में अनिवार्य मतलब आदेशात्मक चिन्ह, वो दोस्तों सीधा जाना या दाईं साइड में मुड़ना, एक साइड में आप एक काम तो करना ही पड़ेगा। तो दोस्तों प्रश्न है आवश्यक रूप से आगे या दाएं मुड़े, ऑप्शन नंबर चार करेक्ट हो जाएगा।
तो इसका उत्तर डी हो जाएगा दोस्तों। पर जो प्रश्न संख्या पचास है हमारा, बहुत ही एकदम अच्छा प्रश्न है दोस्तों। इसके संबंध में कंफ्यूजन होने वाली होने वाली जो बातें हैं वो बहुत ही ज़्यादा है। मैं आपको बताऊंगा कंफ्यूज कैसे होते हैं आप। प्रश्न संख्या पचास अनिवार्य चिन्ह दर्शाता है, गोल आकृति मतलब आदेशात्मक चिन्ह, यू टर्न को काट दिया गया मतलब यू टर्न लेना मना है दोस्तों। एक चिन्ह होता है त्रिभुज में, त्रिभुज में होता है दोस्तों बहुत ही मुड़ मुड़ी हुई, मतलब जिसे हम हेयर पिन मोड़ कहते हैं दोस्तों। तो हेयर पिन मोड़ किस में होता है? त्रिभुज में। और ये चेतावनी चिन्ह होता है कि बहुत ही ज़्यादा है वो मोड़ है आपके सामने आ रही है। और दोस्तों ये गोल आकृति में होता है, वो होता है यू टर्न। यू टर्न मना ही, मतलब यू टर्न लेना मना होता है। यू टर्न लेने के लिए दोस्तों केवल इसमें यू टर्न लेने के लिए कभी कोई संकेत नहीं होता। यू टर्न आप ले सकते हैं, आपको कोई नहीं कहेगा आप यू टर्न लीजिए, आपको अगर ज़रूरत होगी तो आप ले लोगे और नहीं तो नहीं लोगे। तो दोस्तों इसमें दो प्रश्न बन रहे हैं, एक तो यू टर्न का है और एक जो दाएं या बाएं जो हेयरपिन मोड़ है। इनमें आप कंफ्यूजन मत होना। जो हेयरपिन मोड़ होगी वो किसमें होगी? त्रिभुज में, क्योंकि मोड़ है वो केवल चेतावनी देते हैं, न कि आदेश देते हैं। और यू टर्न लेना है या नहीं लेना है, ये क्या होता है हमारे लिए आदेश होता है। आदेश किस में होते हैं? वृत्त में होते हैं दोस्तों। तो दोस्तों ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक शेयर और कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलें। साथियों प्रश्न संख्या इक्यावन अनिवार्य चिन्ह है वो दर्शाता है दोस्तों। गोल चिन्ह मतलब आदेशात्मक चिन्ह, इसमें एक एरो इसको काटा नहीं गया है, मतलब आप जा सकते हैं और इसके आगे निकलने की कोशिश, एक घुमावदार एरो है इसको काट दिया गया, मतलब आप इसके आगे नहीं निकल सकते, आगे निकलना निषिद्ध है। ऑप्शन नंबर बी है, इसका उत्तर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या बावन, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। बावन प्रश्न है, वाहन के मालिक या चालक को दुर्घटना होने की रिपोर्ट निकटस्थ पुलिस स्टेशन में के भीतर दे देनी चाहिए, कितने घंटों के अंदर? दोस्तों इसका समय वो चौबीस घंटा निर्धारित है। अगर कोई एक्सीडेंट हो गया है, आपसे भी हो गया या किसी और के साथ हो गया है, तो दोस्तों पुलिस स्टेशन में जो इसकी एफआईआर है वो कम से कम चौबीस घंटों के अंदर लिखवा देनी चाहिए। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तिरपन, ये अनिवार्य जो चिन्ह है दर्शाता है। अनिवार्य का मतलब होता है आदेशात्मक चिन्ह, मतलब या तो सीधा जा सकते हो और इधर भी मुड़ सकते हो, मतलब दोनों दिशाओं में जा सकते हो। आवश्यक रूप से आगे या बाएं मुड़े, मतलब ऑप्शन नंबर एक है वो करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, प्रश्न संख्या हमारा चौपन है कि चेतावनी चिन्ह है वो दर्शाता है, क्या दर्शाता है? जो यहाँ गाड़ी जा रही है और गाड़ी से क्या टायरों से उछल रही है, क्या उछल रही है दोस्तों? बजरी उछल रही है त्रिभुज में, मतलब चेतावनी हमारे लिए, ढीली बजरी सड़क है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न संख्या पचपन, चेतावनी चिन्ह दर्शाता है त्रिभुज में, मतलब चेतावनी और उबड़ खाबड़ ऊंची नीची की गई है दोस्तों, तो मतलब उभार लिए हुए, ऑप्शन नंबर तीन है करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों देखो उभार शब्द है, इसका मतलब कई दोस्त इसका अर्थ है वो नहीं समझ पाते और दोस्तों इस यहाँ इसको खतरनाक गहराई या कुछ और कर देते हैं। तो दोस्तों आपको बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना है, क्योंकि आपके परीक्षा में सबसे ज़्यादा प्रश्न है वो रोड साइन या संकेतों से संबंधित आने वाले हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न संख्या छप्पन चेतावनी चिन्ह दर्शाता है दोस्तों। ये देखो आप इसको यू टर्न, अगर यू टर्न का ऑप्शन होता तो हो सकता है आप में से कई भाई है उसको यू टर्न कर देते। तो यू टर्न में और इसमें अंतर क्या है? यू टर्न को दोस्तों गोल आकृति में यू टर्न होता है और उसको काट दिया जाता है, यू टर्न निषेध, लेकिन इसको काटा नहीं जाता दोस्तों, ये त्रिभुज में है और ये हमारे लिए चेतावनी का, चेतावनी की ओर इशारा करती है कि आपकी जो सड़क है सामने से बहुत मुड़ी हुई है, ध्यान रखें, ये हमारे लिए चेतावनी है दोस्तों। ये इसका प्रश्न हो जाएगा बाएं, बाएं की ओर हेयरपिन मोड़, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न संख्या सत्तावन, परिवहन वाहन परिवहन लाइसेंस को छोड़कर अन्य के मामले में जारी लाइसेंस उस व्यक्ति की कितनी उम्र तक प्रभावी रहेगी? तो दोस्तों इसका प्रश्न है का उत्तर हो जाएगा साठ वर्ष। दोस्तों दोस्तों अपने वीडियो जब लाइसेंस पर रिसर्च नामक वीडियो था उसमें मैंने साठ प्लस पाँच बताया था दोस्तों, आप सबको पता है। तो दोस्तों मैंने आपको एक चीज़ ये भी बताई थी कि अगर आपकी उम्र है वो अट्ठारह से तीस के मध्य है तो आपका लाइसेंस वो चालीस साल तक वे-, वैलिड होगा, या बीस साल, बीस वर्ष या चालीस साल तक होगा। इसके अलावा दोस्तों एक बात मैंने ये भी बताई थी कि अगर आपकी उम्र तीस से पचास है तो आपका लाइसेंस वो कब तक लागू होगा दोस्तों? तो उसमें मैंने बताया था कि तीस से पचास वालों की दो, दोस्तों लाइसेंस वो दस साल के लिए वैलिड माना जाएगा। माना कि आपकी उम्र इकतालीस है तो ये लाइसेंस इक्यावन साल तक मान्य होगा। इसके अलावा दोस्तों मैंने ये बताया था कि अब अगर आपकी उम्र है वो पचास या पचपन होती है तो वो आपका जो लाइसेंस है वो कितने साल तक होता है, पाँच साल के लिए। और दोस्तों अगर साठ साल या दोस्तों पचास या पचपन वालों के लिए क्या होता है कि या तो साठ साल तक होता है या साठ साल या पाँच वर्ष या साठ साल होने तक होती है। जैसे साठ साल होती है तो आपको दोबारा जो लाइसेंस उसको रिन्यू करवाना पड़ता है। लाइसेंस की पूर्ण जानकारी आप लाइसेंस नामक रिसर्च एक वीडियो है उसको देख सकते हैं, वहाँ बहुत ही अच्छी जानकारी वो दी गई है। तो दोस्तों इस प्रश्न का जो उत्तर है क्या हो जाएगा दोस्तों, साठ वर्ष। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या अट्ठावन। प्रश्न संख्या अट्ठावन है, अस्थायी पंजीकरण धारा कितनी अवधि तक के लिए वैध होगी? अस्थायी पंजीकरण दोस्तों आप सबको पता है कि बिना पंजीकरण के कोई भी वाहन सड़क पर नहीं उतर सकता। और दोस्तों हम सभी है वाहन नया तो खरीदते ही हैं और नया खरीदते ही हम उसको क्या है लोगों को दिखाने के लिए या, या अपना जो शौक है उसको पूरा करने के लिए उसको रोड पर लेकर चल पड़ते हैं। तो दोस्तों ये गैरकानूनी होता है। तो इस स्थिति से बचने के लिए जो परिवहन विभाग है उसने एक स्कीम निकाली है कि अगर आपके पास नया वाहन है तो आपको एक माह के लिए एक अस्थायी पंजीकरण है वो दिया जाएगा और उसकी वैलिडिटी तीस दिन तक होगी। तो दोस्तों इस जो प्रश्न है अस्थायी पंजीकरण बहुत अच्छी नॉलेज है, मैं आपको दे रहा हूँ, याद रखना दोस्तों इसको। तो दोस्तों इसकी जो वैलिडिटी है एक महीना होती है, एक महीने के बाद में आपको परमानेंट पंजीकरण करवाना ही होगा दोस्तों। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या उनसठ।
दोस्तों प्रश्न संख्या उनसठ ये कहता है कि चित्र किस सतर्कता संकेत की ओर दर्शाता है। दोस्तों त्रिभुज मतलब जो चेतावनी और एक सड़क, इसके बगल में सड़क है, मतलब बाएं छोटी सड़क है, दाएं छोटी सड़क, टेढ़ी मेढ़ी सड़क या प्रमुख सड़क। दोस्तों ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा कि बाएं छोटी सड़क है। अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न संख्या साठ है हमारा कि अनिवार्य चिन्ह दर्शाता है। दोस्तों आप सबको पता है क्या है, गोल आकृति मतलब आदेशात्मक चिन्ह, मतलब बैलगाड़ी और हाथ गाड़ी, इसको काट दिया गया है, मतलब क्या है, बैलगाड़ी और हाथ गाड़ी निषेध है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या इकसठ, ये एकदम सिंपल प्रश्न है दोस्तों, चेतावनी चिन्ह दर्शाता है त्रिभुज में पशु, मतलब ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। आगे दोस्तों एक बहुत ही अच्छा प्रश्न है दोस्तों, इसका मैं आपसे ये चाहूँगा कि आप इसका कमेंट करें क्या है, हो सकता है ये सूचनात्मक चिन्ह दर्शाता है, मतलब चौकोर आकृति में है और नीचे से चौड़ी सड़क है और सामने बिल्कुल छोटी सी सड़क है, तो क्या हो सकता है दोस्तों। अगर आगे मुख्य सड़क होती तो ये आगे वाली है वो बहुत बड़ी सड़क होती, लेकिन आगे तो क्या है बहुत छोटी सी सड़क है। तो इसका उत्तर क्या होगा दोस्तों, पाँच सेकंड का समय है आपके पास में। तो दोस्तों इसका समय समाप्त हुआ। दोस्तों इसका प्रश्न हो जाएगा थ्रू सड़क नहीं, मतलब दोस्तों ये जो ब्लैक एंड व्हाइट पिक्चर होने के कारण आपको दिखाई नहीं दे रही है, इसकी मैं एक पिक्चर बनाता हूँ दोस्तों। तो दोस्तों मैंने एक चित्र बनाया है आपके सामने, तो ये चित्र आपको क्या लग रहा है कि यहाँ जो सड़क है दोस्तों, ये सड़क आगे जाकर लाल है, लाल संकेत बना हुआ, तो इसका मतलब है ये सड़क यहाँ रुक रही है, मतलब इसके आगे सड़क नहीं है। तो दोस्तों इसलिए थ्रू सड़क नहीं या नो थ्रू रोड, ये प्रश्न इसका विकल्प सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी थ्रू सड़क नहीं होना इसका विकल्प हो जाएगा। ये ब्लैक एंड व्हाइट पिक्चर होने के कारण आपको पूरा पता नहीं चल रहा है दोस्तों। आगे प्रश्न देखते हैं। तो दोस्तों अब जो हमारे सामने प्रश्न आ रहे हैं वो किससे संबंधित है, वाहन की तकनीकी जानकारी एवं रोड साइड मरम्मत से संबंधित है। तो दोस्तों मैं आपसे ये आशा रखता हूँ कि आप इन प्रश्नों को देखकर हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि इनसे प्रश्न है वो इनसे हार्ड लेने हैं या इनसे सरल लेने हैं, मतलब जो स्टैंडर्ड होगा, जो मैं आपकी राय जानना चाहता हूँ। वैसे मुझे पत, पूरा पता है कि किस प्रकार का पेपर बनाना है, लेकिन मैं आपसे कमेंट बॉक्स में आप, आप आपसे सुझाव मांगता हूँ दोस्तों इस पे, मॉडल पेपर में जो तकनीकी जानकारी है वाहन की या रोड साइड मरम्मत की जो प्रश्न है उनके संबंध में। तो दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं। दोस्तों ये अब एक से लेकर दोबारा से शुरू हो रहे हैं जो रोड साइड मरम्मत से संबंधित प्रश्न है। दोस्तों प्रश्न संख्या एक है, माल भाड़े मतलब गुड्स फेयर के लिए प्रयुक्त वाहनों को कहा जाता है सड़क वाहन, हल्के वाहन, भारी वाहन या दुरुस्त वाहन। दोस्तों इस प्रश्न का जो प्रश्न संख्या एक है इसका उत्तर हो जाएगा माल भाड़े के लिए जो वाहन होते हैं भारी वाहन कहलाते हैं। ऑप्शन नंबर दो है दोस्तों, ऑप्शन नंबर प्रश्न संख्या दो है भारी वाहन के अंतर्गत आते हैं ट्रक, कंटेनर, बसें, ये सभी, ये सभी इसका उत्तर डी है वो करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न संख्या तीन है दोस्तों, वन मिनट।
प्रश्न संख्या तीन है, तीन एवं चार पहिया वाहन होते हैं, हल्के वाहन, भारी वाहन, ए तथा बी दोनों इनमें से कोई नहीं। प्रश्न संख्या तीन का उत्तर हो जाएगा तीन या चार पहिया वाहन वो हल्के वाहनों की श्रेणी में आते हैं दोस्तों। प्रश्न संख्या चार है हमारा, वाहनों में बोझ की सीमा का निर्धारण द्वारा किया जाता है। कौन करता है दोस्तों? वाहनों में बोझ कितना होगा या लोड है वो कितना रखा जा सकता है? तो दोस्तों इसमें ऑप्शन नंबर बी है मोटर वाहन अधिनियम। इनके द्वारा जो मोटर वाहन अधिनियम है जो उन्नीस सौ अट्ठासी था पहले और 2019 में जिसमें संशोधन किया गया है, उसके तहत वाहनों में बोझ का निर्धारण किया जाता है कि कौन सा वाहन है वो कितना लोड ले जा सकता है। दोस्तों अगला प्रश्न, ऑटोमोबाइल एसोसिएशन का कार्य है। ऑटोमोबाइल का अर्थ क्या होता है दोस्तों? ऑटो का मतलब होता है अपने आप या स्वतः, मोबाइल का मतलब होता है चलना, मतलब जो स्वतः गाड़ियाँ चलती है उन्हें ऑटोमोबाइल क्या कहा जाता है दोस्तों अंग्रेजी में। तो दोस्तों प्रश्न है कि ऑटोमोबाइल एसोसिएशन, एसोसिएशन होता है संस्था, इसका काम क्या है? पर्यटन को बढ़ावा देना, उद्योगों को लाइसेंस देना, ऑटो उद्योगों को सलाह देना, ये सभी होते हैं दोस्तों। इसका उत्तर हो जाएगा डी। प्रश्न संख्या छः देखते हैं। प्रश्न संख्या छः हमारा टायर का डिजाइन बना भाग कहलाता है। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर है वो चार तीन, जो ट्रेड है सी है वो सही हो जाएगा ट्रेड, इसे थ्रेड भी कह सकते हैं, अंग्रेजी में इसको कहते हैं T H R E A D thread. दोस्तों आप सबको पता है जो टायर होता है, टायर के ऊपर जो गोलाई होती है यहाँ टायर, टायर के ऊपर दोस्तों आप सबको पता है इस प्रकार कटिंग होती है, ये छोटे छोटे गुटके से बने होते हैं, इन गुटकों को ट्रेड कहते हैं दोस्तों। और दोस्तों इसकी ट्रेड की एक तो होती है लंबाई और चौड़ाई, ये तो हो गई इसकी लंबाई चौड़ाई, मतलब कितनी मोटी है या छोटी है। एक इसको दोस्तों जो इसकी ऊंचाई होती है, और दूसरी बात इसका जो राउंड शेप होता है दोस्तों, जो थ्रेड की रेडियस होती है वही टायर में राजा का ताज कहलाता है। टायर का कौन सा भाग राजा का ताज कहलाता है? यही जो थ्रेड है, थ्रेड की जो आप सबको पता है रेडियस नाम, रेडियस का मतलब क्या होता है? गोलाई, मतलब परिधि। परिधि दोस्तों एक तो टायर की गोल इस प्रकार होती है परिधि, एक दोस्तों आप सबको पता ही है टायर इस प्रकार यहाँ से भी क्या गोलाई लिए होता है। तो जो ये इस जो थ्रेड है, थ्रेड की रेडियस क्या होगा? थ्रेड की गोलाई कितनी है, मतलब जो ऊपर से टायर है कितना गोल है, या तो जो जो गुटके बने हुए हैं या जो छोटे छोटे टुकड़े से बने होते हैं उनकी गोलाई कितनी होती है, वह होती है क्या दोस्तों? थ्रेड की रेडियस। तो दोस्तों इसका प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर सी ट्रेड या थ्रेड। प्रश्न संख्या सात है, टायरों को सुरक्षित उपयोग तब तक कर सकते हैं जब तक क्या न हो। दोस्तों प्रश्न संख्या सात का उत्तर हो जाएगा नंबर तीन, जब तक उसकी डोरियां न दिखती हो, मतलब जब तक चल सके तब तक आपको टायर को चलाना है, ये सीधी सी बात है। प्रश्न संख्या आठ है, व्हील अलाइनमेंट में होते हैं camber angle, caster angle, king pin inclination तथा टोन इन। उपरोक्त सभी दोस्तों ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न संख्या जो नौ है हमारा कि कैम्बर एंगल के कारण अगले पहिए दिखते हैं। दोस्तों बिल्कुल ऊपर से बाहर की ओर, ऑप्शन नंबर ए है वो करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों हम देखते हैं कि कई कई वाहन ऐसे होते हैं जिनके पहिए हम देखते हैं तो हम ये समझ में आता है कि इसके टायर वो एकदम सीधे खड़े नहीं है, थोड़े से ऊपर से बाहर की दिशाओं में झुके हुए हैं या नीचे से अंदर की ओर धसे हुए हैं। तो दोस्तों ये कैम्बर एंगल के कारण होता है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या दस हमारा कि शॉक ऑब्जर्वर क्या होता है। दोस्तों आप सबको पता है शॉक किसे कहते हैं। जो शॉक शॉक कहते हैं दोस्तों जो शॉकर लगे रहते हैं तो या जो खड्डे होते हैं सड़क पे उनके वजह से जो झटके लगते हैं उनको शॉक कहते हैं। तो दोस्तों गाड़ी अगर इसके ऊपर से कूदेगी तो इसमें जो स्प्रिंग लगी होती है वो इस झटके से गाड़ी को बचाएगी, लेकिन दोस्तों गाड़ी को तो बचा लेगी लेकिन स्प्रिंग क्या होगी, एक बार दबेगी, दब दे दबेगी या खींचेगी तो उसके बाद में स्प्रिंग है क्या करेगी, रिएक्ट करेगी या खुद स्प्रिंग प्रक्रिया करेगी या वो प्रतिक्रिया करेगी। स्प्रिंग प्रतिक्रिया करेगी तो हो सकता है स्प्रिंग की ताकत से गाड़ी उछल जाए। तो इस स्थिति से बचने के लिए शॉक एब्जॉर्बर का, का को काम में लिया जाता है ताकि गाड़ी को लगातार उछलने से बचाया जा सके। तो दोस्तों इस प्रश्न का जो उत्तर है वो प्रश्न संख्या दस है, दस नंबर प्रश्न का उत्तर हो जाएगा कि स्प्रिंग के विपरीत झटकों, क्यों दोस्तों विपरीत झटके कौन से होते हैं, जो खड्डे में गाड़ी गिरी तो ये स्प्रिंग है इस पे क्या होगा, तनाव आएगा, ये तनाव वापस स्प्रिंग को वापस फेंकेगा। दोस्तों आप सबको पता है स्प्रिंग, एक बार स्प्रिंग को दबाओ तो वापस फैलेगी, फैलाओ तो वापस छोटी होगी, मतलब छोटा करने पर बड़ी होगी, बड़ा करने पर छोटा होगी। तो इस प्रकार जो विपरीत झटके होते हैं उसको कम करने का काम शॉक एब्जॉर्बर करता है। दोस्तों प्रश्न संख्या ग्यारह, शॉक एब्जॉर्बर को कहते हैं, इसको डैम्पर भी कहते हैं। दोस्तों ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न संख्या बारह है, हाइड्रोलिक असिस्ट क्लच में रिलीज बियरिंग दबाने के लिए क्या क्या होता है। दोस्तों प्रश्न संख्या जो बारह है इसका प्रश्न का उत्तर हो जाएगा option number B hydraulic pressure. दोस्तों हाइड्रोलिक जो असिस्ट क्लच होती है, हाइड्रोलिक नाम से पता चल रहा है हाइड्रोलिक प्रेशर से चलने वाली क्लच होती है, तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। प्रश्न संख्या तेरह, क्लच प्लेट चेक करने के लिए क्या काम लिया जाता है। दोस्तों प्रश्न संख्या तेरह का उत्तर हो जाएगा option number C dial gauge का प्रयोग किया जाता है कि क्लच प्लेट कितनी घिसी है या कितनी अभी बाकी है। दोस्तों इस प्रकार प्रश्न संख्या जो चौदह है हमारा, ये प्रश्न संख्या चौदह क्या है कि क्लच प्लेट के दोनों तरफ किस पद, पदार्थ की लाइनिंग बनी होती है। क्लच प्लेट दोनों तरफ लाइनिंग बनी होती है ताकि घर्षण कम हो। तो दोस्तों इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा कि कॉर्क की, चमड़े की, फैब्रिक एस्बेस्टस की या उपरोक्त सभी, इन सभी पदार्थों की ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या पंद्रह, इसको दोस्तों मैं आउट ऑफ सिलेबस मानता हूँ, इसको मैं आपको नहीं बताऊंगा। दोस्तों अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या सोलह, प्रश्न संख्या सोलह है, टेंडम मास्टर सिलेंडर में पिस्टन होते हैं। टेंडम मास्टर सिलेंडर ये एक प्रकार का सिलेंडर है जिसमें पिस्टनों की संख्या पूछी गई है। तो दोस्तों सोलह नंबर प्रश्न में जो पिस्टन होते हैं टेंडम मास्टर सिलेंडर में दो होते हैं, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या सत्रह है हमारा। प्रश्न संख्या सत्रह है, हैंड ब्रेक का प्रयोग होता है। तो हैंड ब्रेक है इसका प्रयोग कहाँ होता है, तो ये पूछा गया है। तो जो अगले पहिए हैं या पिछले पहिए हैं, बाएं ओर के पहिए या दाएं ओर के पहिए, तो दोस्तों जो पिछले पहिए होते हैं उनमें हैंड ब्रेक का प्रयोग किया जाता है। प्रश्न संख्या अठारह है दोस्तों हमारा। प्रश्न संख्या अठारह कहता है हैंड ब्रेक में किस प्रकार के प्रबंध का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों प्रश्न संख्या अठारह इसका उत्तर हो जाएगा ए और बी दोनों, मतलब जो इंटरनल एक्सपेंडिंग और स्लिप जॉइंट, ये दोनों किस में काम में आते हैं, हैंड ब्रेक में, इंटरनल एक्सपेंडिंग और स्लिप जॉइंट। दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या हमारा उन्नीस है, एकदम सिंपल प्रश्न है, हमने पहले भी डिस्कशन कर लिया इस पर। प्रश्न संख्या उन्नीस कहता है कि डीजल ऑयल, दोस्तों यहाँ डीजल ऑयल नहीं डीजल ईंधन है, डीजल ईंधन को जलाने के लिए कितने ताप की आवश्यकता होती है। मतलब जो डीजल इंजन है या डीजल ईंधन है, जो डीजल है, डीजल ईंधन को जलाने के लिए जो तापमान की आवश्यकता होती है जब, और वो तापमान कहाँ से आता है, वायु को कंप्रेस करने से। तो दोस्तों इसका जो प्रश्न संख्या उन्नीस है इसका उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए, मतलब जो तीन सौ से तीन सौ पचास डिग्री सेंटीग्रेड का तापमान होता है वो डीजल ईंधन को जलाने के लिए पर्याप्त होता है। प्रश्न संख्या बीस है, डीजल इंजन में कंप्रेशन के बाद कंबशन चैम्बर का ताप कितना हो जाता है। तो दोस्तों इसको प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए छह सौ से आठ सौ डिग्री सेंटीग्रेड। मतलब जब ईंधन जलेगा तो जलने के बाद में जो वहाँ का जो तापमान होगा वो कितना होगा, छह सौ से आठ सौ डिग्री सेंटीग्रेड, जो डीजल है वो जलने के बाद में। दोस्तों इक्कीस नंबर प्रश्न है, टू स्ट्रोक इंजन के प्रथम स्ट्रोक में होते हैं, दो स्ट्रोक वाला इंजन होता है। दोस्तों जो पिस्टन है इसमें चार स्ट्रोक होते हैं, चारों स्ट्रोकों में जो चार स्ट्रोक इंजन है उसमें तो चारों चार बार हो गए, लेकिन जो दो स्ट्रोक इंजन है इसमें वो चार स्ट्रोक में प्रक्रिया केवल दो ही स्ट्रोक में समाप्त हो जाती है। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पावर तथा सेक्शन स्ट्रोक। दोस्तों इसके अलावा दोस्तों बात करें प्रश्न संख्या बाईस की, तो बाईस नंबर प्रश्न है, टू स्ट्रोक इंजन होते हैं, जो टू स्ट्रोक इंजन होते हैं ये छोटे होते हैं। तो दोस्तों इसको एयर कूल्ड बनाया जाता है। दोस्तों आप सबको पता होगा एयर कूल्ड में क्या होता है, जो वायु से ठंडे होने वाले इंजन होते हैं, और वायु से कैसे होते हैं कि इंजन के ऊपर बाहरी दिशा में क्या होते हैं, फिन्स लगे होते हैं। ये फिन्स क्या काम करते हैं, हवा के क्षेत्रफल को बढ़ाते हैं और इंजन को ठंडा करते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न संख्या तेईस है हमारा, जो कार्बोरेटर उल्टे फिट किए जाते हैं उन्हें कहा जाता है। बहुत ही अच्छा प्रश्न है दोस्तों, इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा option number B, updraft carburettor. प्रश्न संख्या चौबीस है, हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल यानी खड़ा, कार्बोरेटर इनलेट मैनिफोल्ड, इनलेट यानी होता है जो आने ईंधन आने के लिए रास्ता होता है, मैनिफोल्ड यानी होता है जो वाल्व कह सकते हैं या पोर्ट कह सकते हैं, या ईंधन अंदर जाने के लिए जो रास्ता होता है उसे कहते हैं।
हॉरिजॉन्टल कार्बोरेटर इनलेट मैनिफोल्ड पर किस प्रकार फिट किया जाता है? दोस्तों प्रश्न संख्या जो हमारा चौबीस है, इसका उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? किनारे पर। जो इनलेट मैनिफोल्ड है दोस्तों, इसके किनारे पर किसको फिट किया जाता है? हॉरिजॉन्टल कार्बोरेटर को। दोस्तों इसके अलावा दोस्तों बात करें प्रश्न संख्या जो हमारा पच्चीस है, कार्बोरेटर का वर्गीकरण का आधार होता है। मतलब जो कार्बोरेटर होता है इसका वर्गीकरण इसको किस प्रकार भागों में बांटा जा सकता है? प्रश्न संख्या पच्चीस है, वो इसका उत्तर हो जाएगा बैरल की संख्या, वेंचुरी, फ्लोट चेम्बर, ये जो कार्बोरेटर के भाग हैं दोस्तों, तो इसका प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ये सभी, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, प्रश्न संख्या छब्बीस। प्रश्न संख्या छब्बीस है हमारा, चोक वाल्व मिश्रण में क्या नियंत्रित करता है? दोस्तों आप सबको पता है, ऑप्शन नंबर एक है पेट्रोल, हवा। दोस्तों ये इन दोनों को नियंत्रण कौन करता है? कार्बोरेटर। लेकिन यहाँ बात हो रही है चोक वाल्व की, तो ये किसको नियंत्रित करता है? जो इंजन के अंदर जो सिलेंडर होता है वहाँ वायु जाती है, तो उस वायु को कंट्रोल करता है कि इन जो इंजन है उसको पर्याप्त मात्रा में वायु मिल रही है या नहीं मिल रही है। अगर पर्याप्त मात्रा में वायु मिल जाती है तो ये चोक वाल्व है वो बंद हो जाता है। आगे बात करें दोस्तों प्रश्न संख्या सत्ताईस, एयर क्लीनर कहाँ प्रयोग होता है? एयर क्लीनर कहाँ प्रयोग होता है? तो ऑप्शन नंबर प्रश्न संख्या सत्ताईस है, इसका उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? एयर हॉर्न पर। दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं, गैस टैंक किस आकार का बना होता है? गैस टैंक का मतलब है दोस्तों, यहाँ गैस टैंक का मतलब गैस वाली टंकी से नहीं है, यहाँ गैस टैंक का मतलब है जहाँ पर ईंधन जलता है और गैसें उत्पन्न होती है और ये गैसें बाद में जहाँ पर रहती है। तो दोस्तों यहाँ सिलेंडर हेड की बात हो रही है जहाँ पर ईंधन जलता है। तो दोस्तों प्रश्न संख्या जो अट्ठाईस है, इसका उत्तर हो जाएगा स्टील की गोल आकृति का। जो गैस टैंक है किसका बना होता है? स्टील की गोल आकृति का। आगे बात करें दोस्तों प्रश्न संख्या जो उनतीस है हमारा, एंटी फ्रीज लोशन का कार्य होता है। बहुत ही अच्छा प्रश्न दोस्तों एकदम। एंटी फ्रीज, एंटी यानी होता है विरोधी, विरोध करना, फ्रीज यानी होता है जमना और लोशन यानी होता है चिक, जो चिकनाई प्रदान करना। तो दोस्तों इस प्रश्न का जो प्रश्न संख्या उनतीस है, इसका उत्तर हो जाएगा बी, रेडिएटर के पानी को जमने से रोकना। प्रश्न संख्या तीस और आज का लास्ट प्रश्न है दोस्तों ये, इंजन के अधिक गर्म होने का कारण हो सकता है इंजन का जाम होना, प्री इग्निशन यानी समय से पहले ईंधन का जलना, वाल्व टाइमिंग गलत होना। तो दोस्तों इन तीनों ही कारण से क्या है, इंजन है वो अधिक गर्म हो सकता है। तो इस प्रश्न का उत्तर डी करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों मैंने आज आपके सामने बहुत ही अच्छे प्रश्न रखे हैं और मैंने पूरी कोशिश की है कि आप सब है इनका उत्तर दें और आपको अनुमान भी लग जाएगा कि आपको कितने प्रश्न आ रहे हैं। दोस्तों इस ये जो प्रश्न पेपर है इसकी जो पीडीएफ फाइल है वो हमारे टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर दी जाएगी। तो दोस्तों आप वहां से भी इन प्रश्नों के जो उत्तर है वो देख सकते हैं या प्रश्न को, को दोबारा पढ़कर इनका अभ्यास कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके अलावा दोस्तों ये इस वीडियो में अगर किसी भी प्रकार की कोई समस्या आई हो तो अपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। तथा दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसको लाइक शेयर और कमेंट करना न भूलें। इसके अलावा दोस्तों एक चीज़ और करनी है आपको, जो ये प्रश्न पेपर है, इस प्रश्न पेपर में आगे जो मॉडल पेपर आने वाला है उसमें किस प्रकार सुधार किया जा सकता है, या इसका स्टैंडर्ड और सरल किया जाए या और हार्ड किया जाए, या और प्रश्नों कौन से टाइप की जो प्रश्न है उनको ऐड किया जाए या कौन से प्रश्नों को हटाया जाए, इसके संबंध में जो भी आपका सुझाव हो मॉडल पेपर पर मैं आपसे सभी से सुझाव मांगता हूं। जो सुझाव देना चाहे वो दे सकता है कमेंट बॉक्स में। तो दोस्तों इस अभी के लिए इतना ही। हमारा जो ये वीडियो है वो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। आप सभी को राम राम।